अगर तुम्हारे बात के पास अगर्दम है तो इंदुस्तान में जो इंडिया गेट है इंडिया गेट पे जितने लोग जंगया अजादी में लड़े उनका पूरा फ्रीडम पट्रस का नाम दिखा गया है जिन में टोटल नाम है 95,300 नाम लिखे दे हैं जिसमें से 61,395 नाम मुस्रुमानों के है उसका प्राइब प्राइब तुम जाने के बात करते हो दुनिया को बलत दिखाना नहीं आता नबरत की आग हमें लगाना नहीं आता हम तो टिफू के चाहने वाले हैं इस वास्ते दूश्मन के आगा है सरकोर चुखाना नहीं आता इपु सुल्तान को एज़ का गदार मैं आप लों को बताना चाहूंगा मैं आप रोग बताना सामगा टिपू सुल्टान अगर हिंदो विरधी थे अगर गदार थे जो एक सो तिरपन मंदिर इसने बनायो टिपू सुल्टान है एक सो तिरपर मंदिर नहीं बलके मंदिर में जो पंडित रते उनका घर का खर्चा देखने वाले भी हज़र टिकु सुल्तान रही मतुला लगे और यह लोग कहते हैं कि पू हिंदो मेरदी है कि पू सुल्तान देश फिरोदी है अगर देश के घद्दार होते इस अगर देश के मंदिर में तुड़ा होता अरे बाबा नंजन गुडा में आज भी टिपू सुल्तान के नाम पे पूजा आती है मैं अभी शापूर से आ रहा था तो सोचिल मेड़ा पे देखा कि एक कोई एक पादल जैसा गुड़ा इसका नाम के मुतालिक पितालिकर नाम नहीं वाल कर दिया जिस जिनका नाम में आपके लेना भी पसंद नहीं करूंगा मेरी अच्छी महिफिल को मैं खराब करना नहीं चाहता हूं का नाम लेके वह पर्शू स्केटमेंट दिये के टिपू सुल्तान के नाम पे स्टाश्यू बनाते उसको तोड़ देते बोलके बर रहे मैं उनसे कहन करना चाहता हूं अगर टिपू सुल्तान के स्टाश्य को तोड़ना है तो 1779 में 1779 में हजरा शहीद टिपू सुल्तान नहिमत उलाल है कि तरितों को 14,000 एकर जमीन गिफ्ट में दे दिये उसको नीरावरी करने के वास्ते 300 से ज्यादा तलाब बनाए गए वो तलाब को कंट्रोल करने के लिए उसे पानी सप्राय करने के लिए एक ध्याम बनाए गया वो ड्याम का नाम किया रहा से आज भी वहां पे कि पुस्तान के नाम प्थतर मौजूद है तो लोग एक दूसरे का मूग लेखने लगे बड़े-बड़े मशायकीन थे बड़े-बड़े-बड़े हाफिस थे उल्माय दीन थे तो लोग परिशान थे कि ऐसा वैसा कौन शक्स है जो बाली पने का ताजुद्र की नाचुड़ी हो तो शेरे मैसूर पीचे के तरवाज से आकर नमास पड़ाई है एक राजा अपने सल्टनत को रखनार रखते हुए सब को देखते हुए नमास की पाबंदी की और एक छोटी से घगीद कल्चाल अपनी जगा लेना चाहूंगा जब शेरे मैसूर हजरा टिपु सुल्तान रह्मतुलाले पे पोर्थ आंगलो घगीद excel हरे मतुलाले तो ऐसल्पाइं के साथ जो कुछ उनके साती स्फाहीं थे अंग्रेजों के साथ मिलेए थे जर्णाल हरिस के साथ मिलेए थे एसहें अजरश की पुस्तान रहलाय को नाश्णा नाश्डा कर रहे थे उस वकत अंग्रेज पीछे से आए जब अंग्रेजों का अटाक हुआ राजा खान नामी सिफाई किपु सुल्तान रह्मतुलाला के पार जाके बोलता है कि दुश्मन पीछे की दर्वाज से खिले से अंदर आ गए उस वकत किपु सुल्तान खाना खा रहे थे अपना पहला न अब सरपर कफन बान कर तयार रहेंगे हम डरते रहें अब तक अबना रहेंगे हम कानून को दस्तूर को थोड़ेंगे नहीं हम चेड़ों अगे तिफू के थोड़ेंगे नहीं हम